Good morning students. Our new topic forgetting. विस्मृति या विस्मरण या भूलना। एक होता है मेमोरी, मेमोरी याददाश्त, स्मृति। स्मृति का विपरीत शब्द है विस्मृति, यानी कि हम जो कुछ भी याद करेंगे तो वो भूलेंगे, और भूलना ज़रूरी भी है। जितना याद करना ज़रूरी है उतना ही भूलना ज़रूरी है। यदि हम कुछ भी याद करते हैं, जब तक हम पहले वाला नहीं भूलेंगे तो नया याद नहीं कर सकते। जैसे मेमोरी कार्ड में एक स्टोरेज होती है कि one G B, two G B, four G B, eight G B, ऐसे स्टोरेज होती है। वैसे ही अपने दिमाग में भी, ब्रेन में भी एक स्टोरेज है कि कितना हम याद कर सकते हैं। जब तक हम पुराना नहीं भूलेंगे तो नया याद हम नहीं कर सकते। एक पागल होता है, कोई पागल व्यक्ति है तो वो पुरानी बातों को ही रिपीट करता रहता है, तो नया कुछ भी नहीं कर सकता। इसलिए नया करने के लिए हमें पुराना भूलना होगा। कुछ भूलना तो अपने आप चला जाता है टाइम के साथ साथ। कुछ ऐसी बातें होती हैं जिसके लिए हम सक्रिय होते हैं, एक्टिव होते हैं भूलने के लिए। दो बातें हमेशा लंबे टाइम तक याद रहती हैं, एक तो ज़्यादा खुशी देने वाली और एक ज़्यादा दुख देने वाली, यानी कि दीर्घकालीन स्मृति में चला जाता है। जैसे लास्ट टॉपिक में आपका आया था कि स्मृतियाँ कितने प्रकार की हैं, कि तीन प्रकार की स्मृतियाँ हैं, संवेदीय स्मृति, स्मृति, लघुकालीन और दीर्घकालीन। दीर्घकालीन में दो बातें याद रहती हैं कि जो ज़्यादा दुख देने वाली और ज़्यादा खुशी देने वाली। तो इंसान क्या चाहता है कि खुशी चाहता है, तो इसलिए ज़्यादा खुशी देने वाली बात को वो बार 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 याद करता रहता है, रिपीट करता रहता है। जैसे बर्थडे मनाना है, एनिवर्सरी मनानी है, वो बार बार उन डेट्स को याद करता है। और दुख देने वाली को वो भूलना चाहता है। जैसे किसी के परिवार में कोई अनहोनी हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो हम उसका एक धार्मिक चलन क्या बना रखा है कि उसके कपड़े, उसकी वस्तुओं को भी समाप्त करने की सोचते हैं। जब शमशान भूमि पे ले जाते हैं तो उसके कपड़े वगैरह को जला दिया जाता है ताकि आगे आने वाली उसकी जो चीज़ें हैं आंखों के सामने ना आए, नज़रों के सामने ना आए और उनकी याद ना आए ज़्यादा। तो इसी तरह हम कह सकते हैं स्मृति का विपरीत है विस्मृति। मन के अनुसार क्या है, मन ने परिभाषा दी है कि विस्मरण से अर्थ है कि धारण की असफलता या ग्रहण की गई सामग्री के प्रत्यसमरण करने की असफलता का होना विस्मृति कहलाता है। इंग्लिश एंड इंग्लिश ने क्या कहा है कि पूर्व में सीखी हुई किसी वस्तु के संबंध में विस्मरण वह अस्थायी और या स्थायी हानि है जिनके कारण प्रत्यसमरण, पहचान, रिकॉल करना, उसको रिकॉग्नाइज करना, उसका कार्य योग्यता का हो कि हम उस जो पास्ट में हमने काम किया था उसको प्रेजेंट में याद ना कर पाएँ, उसको प्रेजेंट में यूज ना कर पाएँ, विस्मरण कहलाता है। और जो पास्ट में काम किया था उसको प्रेजेंट में यूज कर लें, उसको स्मृति कहा है। फ्राइड के अनुसार विस्मरण वह प्रकृति है जो असुखद वातावरण से हमें दूर ले जाती है। ड्रीवर के अनुसार विस्मरण से अभिप्राय है किसी समय पहले सीखे हुए कार्य को किसी भी समय प्रत्यस्मरण करने में या किसी कार्य को करते समय किसी अनुभव का प्रत्यस्मरण करने में सफल होना, असफल होना कि वो उसको विस्मरण नहीं कर पा रहे, वो इसलिए विस्मरण विस्मृति कहलाता है। परिभाषाओं के आधार पर हम पहचान कर सकते हैं कि स्मृति कैसे, विस्मृति प्रत्यस्मरण पहचानने में मिली असफलता का ही परिणाम है। कि किसी भी चीज़ को विस्मृति क्या है, कि फॉरगेटिंग क्या है, कि जो चीज़ हमें प्रत्यस्मरण करनी है, रिकॉल करनी है, रिकॉग्नाइज पहचाननी है, उसमें मिली असफलता का परिणाम ही विस्मृति है। विस्मृति के प्रकार क्या हैं फिर? विस्मृति के प्रकार कि काइंड्स ऑफ फॉरगेटिंग। विस्मृति सामान्य या निष्क्रिय विस्मृति, कि नॉर्मल और पैसिव फॉरगेटिंग, अब नॉर्मल और एक्टिव फॉरगेटिंग, असामान्य और सक्रिय विस्मृति। तो सामान्य और निष्क्रिय स्मृति क्या होती है कि जब हम बहुत सी बातों सीखी हैं उनको भूल जाते हैं, भूलने का किसी भी प्रयास से भूल जाते हैं, समय बीतने के साथ साथ बहुत सी बातें भूलते हैं, विस्मृति विस्मरण कहलाता है, निष्क्रिय विस्मृति कहलाती है। कि सामान्यता है ये, कोई भी हम याद करेंगे, कुछ भी सीखेंगे, उसका यूज़ नहीं करेंगे या उसको हम बार बार नहीं दोहराएंगे, बार बार उसको हमको नहीं सीखेंगे तो हम उसको भूल जाएंगे, सामान्य है। असामान्य क्या है? सक्रिय। जब हम जानबूझकर कुछ भी भूलना चाहते हैं, जैसे जो दुखद अनुभव है उसको हम जानबूझ के भूलना चाहते हैं, अपने चेतन मन में है उसको हम अचेतन मन से अचेतन मन में लेके जाएंगे तो वो कहलाएगा सक्रिय विस्मरण कि एक्टिव फॉरगेटिंग। कि दो प्रकार हैं, सामान्य और असामान्य। इसके बाद आता है विस्मृति या विस्मरण प्रकृति का स्वरूप क्या है, कि नेचर ऑफ फॉरगेटिंग। विस्मरण प्रकृति, विस्मृति या विस्मरण प्रकृति का स्वरूप क्या है, नेचर ऑफ फॉरगेटिंग क्या है, कि दो पार्ट्स बनाए हैं इसके, दो विचारधाराओं से सहायता ले सकते हैं हम। विस्मरण एक निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया के रूप में, विस्मरण एक सक्रिय मानसिक प्रक्रिया के रूप में। तो विस्मरण एक निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया, जैसे दो भाग थे सामान्य और असामान्य, वैसे इसके दो स्वरूप हैं। निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया के रूप में कि जो भी विस्मरण है, फॉरगेटिंग एक निष्क्रिय मानसिक प्रक्रिया के मानते हैं कि कई सूची हैं, जैसे एक घंटे बाद, एक दिन बाद, दो दिन, तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन, दस दिन, बीस दिन, एक महीने बाद, कि जैसे जैसे सीमा समय बीतता जाएगा, टाइम बीतता जाएगा, वैसे वैसे अपने दिमाग में जो स्मृति के चिन्ह हैं वो कमज़ोर होते जाएँगे, हम उन चीज़ों को भूलते जाएँगे, उनके जो शेप है वो भूल जाएँगे, उनके गुण अवगुण भूलने लग जाएँगे कि ये सारा क्या है, करव है, फॉरगेटिंग करव, कि हम कुछ भूलते हैं समय के साथ साथ और ज़्यादा भूलने लग जाते हैं, तो वो कहलाता है निष्क्रिय मानसिक। और सेकंड है विस्मरण सक्रिय मानसिक प्रक्रिया। कुछ ऐसे हैं कि जिसको हम भूलना समय के बीतने के साथ ही नहीं भूलते, जिसको हम भूलना भी चाहते हैं। कि एक तो ये होता है कि टाइम बीतते बीतते हम भूल जाएँ, एक ये होता है कि जो हमने सीखा है समय के अंतराल के बाद उसको, उसके चिन्ह दुर्बल पड़ जाएँ। कि मौलिक ये है कि मौलिकता ये है कि जो हम सीखेंगे, जो हम याद करेंगे, उसको हम भूलेंगे। पर किसी चीज़ को अच्छे से नहीं कर, किया हमने, या किसी चीज़ को हम भूलना ही चाहते हैं, जैसे एक पाठ याद कर लिया, अब यदि उसी पाठ को दोहराते रहेंगे तो हमें वो याद रहेगा। अब समय के साथ उसको नहीं दोहराया, दूसरा पाठ कर लिया, तीसरा पाठ कर लिया, एक सिलेबस कवर किया है, वो दूसरा सिलेबस किया है, तो पहला सिलेबस हम भूल जाएँगे। कि नया कुछ करने के लिए हमें पुराना डिलीट करना होगा, पुराना भूलना होगा। इसके बाद है विस्मरण के कारण क्या है या इसके निर्धारक क्या है। कि कुछ भी हम भूलते हैं, जैसे याद करने के कारण होते हैं, वैसे ही भूलने के कारण है कि जो भी हम भूलते हैं उनके कुछ तो कारण होंगे। एक तो होते हैं कार्यकारक, कि काम कैसा है, कार्य की प्रकृति, उसके आधार पे हम भूलते हैं। यदि कोई अर्थवान कोई मैटर है जिसका कुछ अर्थ निकल रहा है, जिसका कुछ मीनिंगफुल है, उद्देश्यपूर्ण है, या अपनी आवश्यकता पूरा करने वाला है, या कार्य सरल है, तो वो लंबे टाइम तक याद रहेगा। कोई भी स्पेलिंग है, जैसे हम उस स्पेलिंग को याद करते हैं, उसका कोई मीनिंग निकलता है तो वो लंबे टाइम तक याद रहती है। अब वही अल्फ़ाबेट्स हम आगे पीछे करके याद करने की कोशिश करते हैं तो थोड़े देर के लिए रटाफिकेशन से उसको याद रख सकते हैं, लंबे टाइम तक उसको याद नहीं रख सकते, तो वो डिपेंड करता है। फिर है कि लैक ऑफ रिपीटेशन, पुनरावृत्ति का अभाव। यदि हम बार बार उसका रिपीट नहीं करें, बार बार उसको पुनरावृत्ति नहीं करेंगे तो हमें याद नहीं रहेगा। इंटरेस्ट का अभाव, किसी काम में हमारा इंटरेस्ट है, यदि इंटरेस्ट है तो उसको हम मनोरंजन के रूप में भी करते रहेंगे, अपना दिल करेगा बार बार उसी चीज़ को पढ़ने के लिए, उसी चीज़ को करने के लिए, तो वो हमें याद रहेगा। अधिगम की मात्रा की सीमा, कि हम कुछ भी सीखते हैं उसकी एक सीमा है, ज़्यादा नहीं सीख पाते, अपना एक कैपेसिटी लेवल है, उतनी ही तक हम सीख सकते। थकान, फटीग होती है हमें, थकान में कोई काम किया गया है, शरीर मन दिमाग वो करने के लिए तैयार नहीं है पर फिर भी कर रहे हैं, तो लंबे टाइम तक याद नहीं रहेगा। ध्यान विकर्षण, अपना ध्यान एक जगह नहीं है, किसी कोई अच्छे से ध्यान लगा के काम करेंगे तो अच्छे से धारण होगा और अधिगम भी होगा, सीखेंगे भी। अगर ध्यान बटा हुआ है अलग अलग परिस्थितियों में तो हम उस दौरान सीखा गया काम जल्दी भूल जाएँगे। रट्टाफिकेशन, रटना कि कुछ भी हम रट के याद करते हैं तो लंबे टाइम तक याद नहीं रह पाता, समझ के याद किया गया लंबे टाइम। दुखद अनुभव, दुखद अनुभव को हर इंसान, हर प्राणी भूलना चाहता है, इसलिए उसको विस्मरण में। मादकता, किसी ड्रग्स का, नशे का, शराब का सेवन करते हैं, उसके दौरान की गई बातें, सीखी गया काम हम भूल जाते हैं, दिमाग पर जो इफेक्ट डालता है। सीखने की विधि कैसी अपनाई गई थी उसके आधार पर भी काम याद रहता है। यदि विधि ज़्यादा कष्टदायी थी तो हम उनको भूलने की कोशिश करते हैं। इसके बाद है अभिप्रेरणा का अभाव, अनुकूल परिस्थितियों का अभाव, कि सही परिस्थिति में काम नहीं सीखा गया है या हम मोटिवेट नहीं हैं, कि लैक ऑफ मोटिवेशन, लंबा अंतराल के बाद कोई काम सीख रहे हैं, काम कर रहे हैं, एक काम को हमने पाँच साल छोड़ दिया बीच में लंबा, तो वो क्या होगा, बीच में हम उसको भूल जाएँगे। अपने इमोशन कैसे हैं काम के प्रति, संवेग कैसे हैं, उसके आधार पे भी हम काम को या अपनी मानसिक क्रियाएं, चिंतन प्रक्रिया में वो बाधा करती हैं और उनको हम भूल जाते हैं। इसके बाद एज और आयु क्या है, एज क्या है आपकी और बुद्धि कितनी है, आपके अंदर मैच्योरिटी, परिपक्वता कितनी है, उस काम के अनुसार है या नहीं है, तो उसके आधार पे हम उसको भूल जाते हैं। लंबी बीमारी का हम शिकार हो जाते हैं तो शरीर अस्वस्थ हो जाता है, दिमाग अस्वस्थ हो जाता है, तो भी हम जल्दी जल्दी चीज़ों को भूलने लग जाते हैं। परेशानी में, उदासीनता में, डिप्रेशन में रहते हैं तो भी हम भूल जाते हैं। कमज़ोर स्वास्थ्य, दुर्लभ मानसिकता, ये सभी कारणों से हम भूल जाते हैं जो भी हमने याद किया है। मेन पॉइंट है ये, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि कार्य की प्रकृति, पुन-, पुनरावृत्ति का अभाव, रुचि का अभाव, अधिगम की मात्रा। फिर आगे विस्मरण के सिद्धांत हैं, अनुपयोग या ह्रास का सिद्धांत है। जैसे जिस चीज़ का हम उपयोग करेंगे वो चीज़ हमें याद रहेगी, अनुपयोग यानी कि उस जिस चीज़ को हम छोड़ देंगे काम, वो हम भूल जाएँगे। आपके सिलेबस का यही था। आपको वीडियो कैसी लगी इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और टाइम टू टाइम वीडियो देखते रहिए ताकि आपका जो रिवीजन होता रहे। Thank you.